ओके, तो baby doge के बाद अब फाइनली shiba inu भी हमारे लिए कुछ बड़ी खबरें लेकर आ चुका है। पिछले एक हफ्ते के अंदर हमने देखा कि किस तरह से हैशटैग baby doge कॉइन लगातार ट्विटर पर ट्रेंड हो रहा था। और जहां तक बात की जाए पेपे की, तो पेपे भी थोड़ा बहुत पंप करता नजर आया। shiba inu की जहां तक बात की जाए तो वेल्स की बढ़िया एक्टिविटी इसके अंदर भी हमें देखने को मिल रही है। बर्न रेट इंक्रीज हो चुका है, ट्रांजेक्शन एक्टिविटी में हमें अच्छा खासा स्पाइक देखने को मिल रहा है। इसके अलावा भी कुछ बड़ी चीजें हुई है जिसके बारे में आपको जानना जरूरी है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही में क्रिप्टो से रिलेटेड इसी तरह के वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही में आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिस पर आपको क्रिप्टो से रिलेटेड सारी updates, news, gossips time to time मिलती रहेगी, वो भी रिसेंट गिव अवेज के साथ। तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाके ज्वाइन जरूर करें। हेलो दोस्तों, welcome to thecryptobyte और आज हम लोग बात करने वाले हैं shiba inu coin के बारे में। दोस्तों आप देख सकते हैं जो करंट प्राइस है वो ऑलमोस्ट टिका हुआ है किसी तरह 0.001 रुपीस पर। एक्सपेक्टेड था कि अपने प्राइस में एक जीरो को फिर से इंक्रीज ना कर दे, क्योंकि जिस तरह से परफॉर्मेंस रहा है ज्यादा एक्सपेक्टेशंस इन्वेस्टर्स ने लगाई नहीं थी। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले एक महीने का ग्राफ बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल रहा, काफी बार डंप होने की कोशिश जरूर की, लेकिन ओवरऑल रिकवरी हमें देखने को मिली है। उसके अलावा यहाँ पर ऑलमोस्ट छह से सात महीनों के अंदर ये 80% का पंप दिखाता नजर आया। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन अब जो सिचुएशन आ गई है, वेल्स ने फिर से एंट्री ले ली है shiba inu के अंदर। पिछले हफ्ते के वीडियो में भी हमने देखा कि किस तरह से वेल्स लगातार एक्टिविटी करती दिखाई दे रही थी। और यहाँ पर अगर हम करंट सिचुएशन की बात करें तो आप देख सकते हैं जो ट्रांजेक्शन वॉल्यूम है वो 24 आवर्स के अंदर 287% से स्पाइक कर गया। इसके अलावा प्रेडिक्शंस तो लगाए जा ही रहे हैं, लेकिन एक बड़े ब्रेकआउट की एक्सपेक्टेशंस है, क्योंकि 5.4 ट्रिलियन का सेल वॉल हमें देखने को मिल सकता है, ये भी वेल्स की तरफ से। इसके अलावा वेल्स की तरफ से ही एक बड़ी बर्निंग हमें देखने को मिली है, जहां पर almost 7.8 million Shiba Inu tokens dead wallets में ट्रांसफर कर दिए गए और यहां पर इसी एक बर्निंग की वजह से ऑलमोस्ट 3348% तक यहां पर बर्न रेट में हमें स्पाइक देखने को मिल गया। तो ये बर्निंग भी यहाँ पर वेल्स की तरफ से ही हुई है। दूसरी तरफ एक अफवाह आ चुकी है कि elon musk का एक्स कहीं ना कहीं shiba inu को भी एक्सेप्ट करता दिखाई दे। ये एक अफवाह फैलाई गई है, अब ये सच है या झूठ ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं elon musk का जो एक्स प्लेटफॉर्म है यानी कि ऑफिशियल ट्विटर, वो यहाँ पर हो सकता है shiba inu को एज अ पेमेंट के तौर पर एक्सेप्ट करना शुरू कर दे, क्योंकि डॉज कॉइन को ऑलरेडी करना शुरू कर चुका है। स्पेसएक्स जो है वो आज की डेट में डॉज सैटेलाइट पर काम कर रहा है और इस एक चीज के कारण जो पेमेंट प्लेटफॉर्म है उसने यहाँ पर डॉज को इंक्लूड कर लिया है। लेकिन कहीं ना कहीं मार्केट में उड़ती उड़ती खबर फैल रही है कि shiba inu को भी एक्सेप्ट करना शुरू कर सकता है एक्स प्लेटफॉर्म। तो ये एक चीज अगर होती है तो इसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट तो नहीं पड़ेगा, लेकिन elon musk का सीधा सीधा सपोर्ट shiba inu पर एक बार फिर से इन्वेस्टर्स को देखने को मिल जाएगा और इस एक वजह से एक बड़ी हाइप क्रिएट होती दिखाई देगी हमें मार्केट के अंदर।
इसके साथ ही यहाँ पर जो 10 सेंट का प्राइस प्रेडिक्शन है वो एक अनबिलीवेबल प्राइस प्रेडिक्शन है और इतने बड़े प्राइस पॉइंट को अचीव करने के लिए बर्निंग एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करेगी। और यहाँ पर क्या कोई रास्ता है कि बर्निंग के थ्रू हम 10 सेंट तक पहुंच पाए इस साल के अंदर या इस बुलरन के अंदर? तो यहाँ पर ये एक सिर्फ एक अनरियलिस्टिक बर्निंग ही सच कर सकती है। कैसे? हमने 2021 में देखा था कि किस तरह से विटालिक ब्यूटरिन जो कि इथेरियम के फाउंडर है, उन्होंने यहाँ पर अपने पास की ऑलमोस्ट 90% सप्लाई को बर्न करने का फैसला किया और बाकी बची 10% सप्लाई को चैरिटी में डोनेट करने का फैसला कर लिया था। इतनी ज्यादा बर्निंग, ऑलमोस्ट 410 ट्रिलियन के आसपास टोकन्स बर्न हो चुके थे और इस तरह की अनरियलिस्टिक बर्निंग के कारण ही उस समय पर shiba inu coin लगभग 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 7 लाख परसेंट तक पंप होता दिखाई दिया। अब एक्सपेक्टेड है कि इस बुलरन में भी अगर इस तरह की मिरेकल बर्निंग, अनरियलिस्टिक बर्निंग हमें देखने को मिलती है तो ही कोई पॉसिबिलिटी है कि ये कॉइन 1 सेंट या 10 सेंट तक जाता दिखाई दे। इसके अलावा कोई भी चीज shiba inu को इतने बड़े प्राइस पॉइंट तक टच नहीं करा सकती है, क्योंकि जो बर्निंग मैकेनिज्म shiba inu लेकर आया है, शिबेरियम के थ्रू बर्निंग, बर्न पोर्टल्स के थ्रू बर्निंग, उतनी बर्निंग सफिशिएंट नहीं थी और साल दो साल, लगभग 3 साल से लगातार बर्निंग शुरू है, लेकिन अभी तक केवल कुछ ही कॉइन्स बर्न हो पाए हैं। इतनी मैसिव सप्लाई पर इन छोटी सी बर्निंग का कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ रहा है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है shiba inu का, जिस पर shiba inu काम करने की कोशिश कर रहा है। हालांकि इतना ज्यादा आसान नहीं है इतनी बड़ी सप्लाई को इतने जल्दी बर्न करना। तो ओवरऑल सारी चीजें डिपेंड करेगी सप्लाई पर और मास अडॉप्शन पर। अगर elon musk का कहीं ना कहीं एक सपोर्ट हमें shiba inu की तरफ देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं अगर अफवाह का इस तरह से एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है तो यहाँ पर अगर फ्यूचर के अंदर पेमेंट्स के तौर पर shiba inu को अगर एक्सेप्ट करना शुरू कर देता है एक्स प्लेटफॉर्म, तो यहाँ पर एक बहुत ही बड़े लेवल पर मास अडॉप्शन होगा और उसका भी इफेक्ट आपको प्राइस पर देखने को मिलेगा। तो आगे क्या होगा वो तो वक्त ही बताएगा, लेकिन जो भी डिपेंड करेगा वो इन्हीं कुछ छोटे मोटे फैक्टर्स पर ही डिपेंड करेगा। यही थी हमारी आज की अपडेट shiba inu coin से रिलेटेड। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप इस वीडियो को Like कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं आप कितने लॉस में चल रहे हैं, क्योंकि हम सभी लॉस में हैं, कोई भी इस समय पर नहीं है जो प्रॉफिट का फायदा उठा रहा है। तो ये सारा प्रॉफिट एक साथ हमें मार्केट के उठने पर ही मिलेगा। इस तरह की अपडेट्स आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी मिलती रहेगी, मेक श्योर उसे ज्वाइन जरूर करें। इंस्टाग्राम पर भी फॉलो आप कर सकते हैं, लिंक सारी चीजों का मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे क्रिप्टो के नई अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए एंजॉय द मार्केट।